Hi friends, welcome back to Education India. तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करेंगे स्कूल और कॉलेजों के दोबारा खोलने को लेकर आ रही आज की ताज़ा और बहुत ही बड़ी खबर के बारे में, जहां पर देश के तमाम स्कूल और कॉलेजों को दोबारा कब खोला जाएगी, इसकी तारीख क्या रखी है सरकार ने और आपके राज्य में स्कूल और कॉलेजों के दोबारा खोलने की तारीख क्या है उसके बारे में अभी आपको बताएंगे। वहीं बात करेंगे स्कूल और कॉलेजों पर लागू होने वाले नए नियमों के बारे में, नई नियमावली के बारे में और स्कूल और कॉलेज खुलने पर कैसे पढ़ाई होगी इसके बारे में। तो इसलिए आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिए ताकि आपको ये पूरी जानकारी मिल सके। लेकिन उससे पहले आप इस वीडियो को लाइक करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि आपको आगे भी आपके काम का और इसी प्रकार की स्कूल और कॉलेजों के खोलने की हर एक जानकारी सबसे पहले देखने को मिले। तो चलिए अभी हम जानते हैं कि देश भर के तमाम स्कूल और कॉलेजों को दोबारा कब और कैसे खोला जाएगा। तो सबसे पहले स्कूलों के खोलने की बात कर लेते हैं, जहां पर स्कूलों को दोबारा कब खोला जाएगा इसको लेकर दिल्ली से बड़ी खबर निकल के सामने आई है, जहां पर राजधानी दिल्ली में स्कूल न खोलने के पक्ष में पेरेंट दिख रहे और सरकार से जीरो एकेडमिक ईयर घोषित करने की मांग कर दी है। यानी कि यहां पर इस साल जीरो सत्रह घोषित करने की बड़ी यहां पर मांग देखने को मिली है पेरेंट की तरफ से, अभिभावकों की तरफ से, बच्चों के माता पिताओं की ओर से, जहां पर दिल्ली के स्कूलों में फिलहाल नियमित कक्षाएं नहीं लगेगी और स्कूल इकतीस अक्टूबर तक बंद रखे जाएंगे। अखिल भारतीय अभिभावक संघ ने दिल्ली सरकार से मांग की है कि इस पूरे मौजूदा सत्र को जीरो अकादमिक ईयर घोषित किया जाए और दिल्ली के विभिन्न स्कूलों में पढ़ने वाले 2500 छात्रों के अभिभावकों ने दिल्ली सरकार को ईमेल भेजकर स्कूल न खोलने की मांग की और इन अभिभावकों का कहना है कि जब तक कोरोना की वैक्सीन न आ जाए तब तक या फिर कम से कम 10 दिन कोरोना के नए केस न आने के हालात में ही स्कूल खोले जाने चाहिए। ये बहुत ही बड़ी राय देखने को मिली है दिल्ली के स्कूलों के यहाँ पर जो है बच्चों के माता पिताओं की ओर से। और दोस्तों आपको बता रहे तो ऑल इंडिया पेरेंट एसोसिएशन के अध्यक्ष अशोक अग्रवाल ने कहा है कि हमने शिक्षा मंत्रालय एवं प्रधानमंत्री के समक्ष मुख्य रूप से तीन विषय रखे। इनमें सबसे महत्वपूर्ण विषय यह है कि जब तक कोरोना पर पूरी तरह से काबू नहीं पा लिया जाता तब तक स्कूल नहीं खुलने चाहिए और मौजूदा शैक्षणिक वर्ष को जीरो ईयर घोषित किया जाना चाहिए और सभी बच्चों को समय पर अगली क्लास में प्रमोट किया जाना चाहिए। अशोक अग्रवाल ने कहा है कि हमें दूसरे स्थानों और देशों में हुए हादसों से सीखना चाहिए। स्कूल खोले जाने का निर्णय सरकार को लेना है। वहीं छात्रों और अध्यापकों की मुलाकात के दौरान भी सुरक्षा उपाय सुनिश्चित किए जाने चाहिए और स्कूलों को सुबह शाम सैनिटाइज करना पड़ेगा ताकि छात्रों को सेफ माहौल मिल सके।
वहीं दिल्ली के उप मुख्यमंत्री एवं शिक्षा मंत्री मनीष सिसोदिया ने कहा है कि दिल्ली में सभी स्कूल कोरोना के कारण अभी इकतीस अक्टूबर तक बंद रखे जाएँगे। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने भी कहा है कि एक अभिभावक होने के नाते वे परिस्थिति की गंभीरता को समझते और इस समय बच्चों के स्वास्थ्य को लेकर कोई जोखिम लिया जाना उचित नहीं होगा। शिक्षा विभाग ने मुख्यमंत्री के निर्देश अनुसार अपनी एक आम बैठक में यह निर्णय लिया है कि दिल्ली में सभी पाबंदियाँ इकतीस अक्टूबर दो हज़ार बीस तक यथावत रहेगी। दूसरी ओर दिल्ली के स्कूलों में बेहतर प्रबंधन के लिए सरकारी स्कूलों के प्रधानाचार्यों को आईआईएम यहाँ पर अहमदाबाद के सहयोग से ट्रेनिंग दी गई और अभी तक इस प्रक्रिया के तहत कुल सात सौ प्रिंसिपल को यह ट्रेनिंग दी जा चुकी है। वहीं दोस्तों, आपको बता रहे तो राजस्थान से भी स्कूलों के दोबारा खोलने को लेकर एक बड़ी खबर निकल के सामने आई है। तो शिक्षा मंत्री डोटासरा ने बताया, राजस्थान में कब और कैसे खुलेंगे स्कूल, इसको लेकर आम जानकारी है, जहां पर कोरोना के चलते मार्च में प्रदेश की स्कूलों को बंद करने का फैसला लिया गया और करीब 10 महीने बाद भी अभी तक स्कूलों को खोलने का फिलहाल कोई फैसला नहीं लिया गया। हालाँकि केंद्र सरकार ने स्कूलों के खोलने का फैसला राज्य सरकारों पर छोड़ दिया है और प्रदेश सरकार ने स्कूलों को खोलने की रिपोर्ट देने के लिए माध्यमिक शिक्षा निदेशक के अध्यक्ष में कमेटी बना दी, जिसकी रिपोर्ट मिलने के बाद स्कूलों के खोलने पर कोई फैसला लिया जाएगा। इस बीच शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह डोटासरा ने बताया कि 31 अक्टूबर तक प्रदेश में स्कूल नहीं खोलने का फैसला लिया गया था, जिसे 31 नवंबर तक बढ़ाने का भी सुझाव आ चुका है। यानी कि राजस्थान में अभी दीपावली से पहले स्कूलों को नहीं खोला जाएगा। स्कूल कैसे और कब खुले इसको लेकर कमेटी बनाई है, जिसकी रिपोर्ट आने के बाद ही मुख्यमंत्री स्तर पर कोई फैसला लिया जाएगा। लेकिन वर्तमान में कोरोना अपने पीक पर है, यानी कि पूरी तरह से कोरोना प्रभावित कर रहा है प्रदेश को, और ऐसे में राजस्थान में स्कूल खोलना फिलहाल उचित नहीं है, ये बड़ी बात कही है डोटासरा ने। वहीं दोस्तों आपको बता रहे तो स्कूलों के दोबारा खोलने को लेकर राजस्थान में फिलहाल किसी प्रकार की कोई गुंजाइश नजर नहीं आ रही है। वहीं दोस्तों आपको बता रहे तो इसके अलावा देश के अन्य हिस्से हैं जहां पर स्कूलों को दोबारा खोल भी दिया गया है, जहां पर उत्तर प्रदेश जैसा बड़ा राज्य है जहां पर नौवीं से लेकर बारहवीं तक के बच्चों के लिए स्कूलों को रीओपन कर दिया गया है उन्नीस अक्टूबर दो हज़ार बीस से। इसके अलावा हिमाचल प्रदेश में भी उन्नीस अक्टूबर दो हज़ार बीस से स्कूलों को दोबारा खोला गया है। साथ ही अन्य राज्यों में उन्नीस अक्टूबर दो हज़ार बीस से स्कूलों के दोबारा खोलने की अनुमति मिली है। हालाँकि महाराष्ट्र में फिलहाल स्कूल नहीं खुले, लेकिन यहाँ पर भी जल्द स्कूलों के दोबारा खोलने को लेकर निर्णय सामने आ चुका जाएगा। वहीं पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने भी कहा है कि दुर्गा पूजा के बाद स्कूलों को दोबारा खोला जाएगा, इसको लेकर विचार किया जा रहा है। वहीं अब बात करते हैं कॉलेजों के बारे में, जहां पर यूपी में कब से खुलेंगे यूनिवर्सिटी और कॉलेज। उप मुख्यमंत्री दिनेश शर्मा ने दिया है बड़ा जवाब, यानी दिनेश शर्मा ने बताया कि उत्तर प्रदेश के स्कूलों के साथ ही अभी कॉलेज और यूनिवर्सिटी कब खुलेंगे। तो आपको जैसा मालूम होगा कि उत्तर प्रदेश में स्कूलों के खोलने की शुरुआत हो चुकी है, जहाँ चरणों के माध्यम से स्कूलों को दोबारा खोलने की प्रक्रिया चल रही है। और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री अभी डॉक्टर दिनेश शर्मा ने कॉलेजों के दोबारा खोलने को लेकर भी बड़ी बात बताई है, जहाँ पर उन्होंने कहा है कि विश्वविद्यालय और महाविद्यालय को खोलने का फैसला नवंबर में लिया जाएगा। उन्होंने कहा है कि स्कूलों में ऑफलाइन के साथ ऑनलाइन पढ़ाई भी जारी रहेगी। कोरोना मरीजों से फीस लेने वाले निजी अस्पतालों के लिए खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने कहा है कि यहाँ पर पूरी तरह से कॉलेजों के खोलने को लेकर हमारा फैसला नवंबर माह में देखने को मिलेगा। उन्होंने कहा है कि हम पूरी तरह से सावधानी बरत रहे हैं और उस बारे में उन्होंने बताया है कि यहाँ पर कॉलेज तभी खोले जाएँगे जब राज्य में पूरी तरह से हालात नियंत्रण में होंगे। तो इस सब प्रकार से ये स्कूल और कॉलेजों के दोबारा खोलने को लेकर बड़ी खबर निकल के सामने आई है, जहाँ पर कॉलेज नवंबर माह में दोबारा खोलने को लेकर फैसला लिया जाएगा और कई राज्यों में स्कूलों के दोबारा खोलने को लेकर प्रक्रिया चल रही है। हालाँकि कई राज्य अभी भी स्कूलों के दोबारा खोलने को लेकर मनाही कर रहे हैं। वहीं दोस्तों आपको बता रहे तो स्कूल और कॉलेज खुलने के बाद में पढ़ाई का ढंग बदल जाएगा, जहाँ पर कई प्रकार के नए नियमों को लागू किया जाएगा, मास्क पाना अनिवार्य कर दिया जाएगा, सामाजिक दूरी का पालन करना पड़ेगा। इसके अलावा भी कई प्रकार के अन्य नियमों को लागू किया जाएगा। तो इस सब प्रकार ये स्कूल और कॉलेजों के दोबारा खोलने को लेकर संपूर्ण जानकारी है। तो दोस्तों यदि आपको ये पूरी जानकारी स्कूल और कॉलेजों के दोबारा खोलने को लेकर अच्छी लगी है तो आप इस वीडियो को लाइक करिएगा और आगे भी इसी प्रकार की जानकारी जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आप सभी का इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।